Reserve Bank of India तथा साख नियंत्रण, Reserve Bank of India and credit control. Bharat में नियोजन प्रक्रिया के प्रारंभ होने के पश्चात विकास की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए मौद्रिक नीति में सुधार करना आवश्यक था। वर्ष उन्नीस सौ बावन के पश्चात सरकार द्वारा मौद्रिक नीति के दो उद्देश्यों पर बल दिया गया। ए, आर्थिक समृद्धि, इकोनॉमिक ग्रोथ तथा बी, स्फीति पर नियंत्रण करना, टू कंट्रोल द इन्फ्लेशन। योजना काल में सरकार द्वारा अपनाई गई इस नीति को नियंत्रित विस्तार, कंट्रोल्ड एक्सपेंशन की संज्ञा दी जा सकती है। इस नीति में जहां एक ओर आर्थिक विकास के लिए पर्याप्त वित्त का प्रबंध किया गया, वहीं दूसरी ओर कीमत स्थिरता कायम की गई। भारत जैसी विकासशील अर्थव्यवस्था में जहां नियोजित विकास की नीति अपनाई गई है, विनियोग की बढ़ती हुई मांग के लिए करेंसी तथा साख का विस्तार करना आवश्यक हो गया था। भारत में वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर-चौहत्तर में स्फीतिकारी वृद्धि को ध्यान में रखते हुए RBI को स्फीतिक दबावों को नियंत्रित करने की जिम्मेदारी सौंपी गई। भारत में साख मुद्रा को मुद्रा पूर्ति के लिए एक अभिन्न अंग के रूप में देखा जाता है। अतः आधुनिक अर्थव्यवस्था को साख अर्थव्यवस्था कहना अतियुक्ति नहीं होगा। भारतीय Reserve Bank साख नियंत्रण हेतु अनेक उपायों का प्रयोग करता है। साख नियंत्रण की दो रीतियां जिनका प्रयोग केंद्रीय BANK अर्थव्यवस्था को स्थायित्व प्रदान करने के लिए करता है, वे हैं नंबर वन, परिमाणात्मक साख नियंत्रण, क्वांटिटेटिव मेथड तथा नंबर टू, गुणात्मक साख नियंत्रण, क्वालिटेटिव मेथड अथवा चयनात्मक सिलेक्टिव साख नियंत्रण। नंबर वन, परिमाणात्मक साख नियंत्रण से तात्पर्य साख नियंत्रण की उस विधि से है जिसका प्रयोग कर RBI मुद्रा पूर्ति की मात्रा को प्रभावित करके अर्थव्यवस्था को संतुलन की स्थिति में लाने का प्रयास करता है। RBI परिमाणात्मक साख नियंत्रण के प्रमुख उपकरणों के रूप में इन बिंदुओं का प्रयोग करता है। नंबर वन, BANK दर यानी bank rate. Number two, cash reserve ratio CRR. Number three, सांविधिक तरलता अनुपात एसएलआर। नंबर फोर, खुली बाजार की क्रियाएं ओपन मार्केट ऑपरेशंस तथा नंबर फाइव, रेपो तथा रिवर्स रेपो यानी रेपो विंडोज का उपयोग करता है। यहां परिमाणात्मक साख नियंत्रण के प्रमुख उपायों का क्रमशः वर्णन किया जा रहा है। Number one, bank rate. RBI act 1934 के अनुच्छेद उनचास के अनुसार BANK दर वो मानक दर है जिस पर RBI सुनिश्चित प्रतिभूतियों को क्रय करने के लिए तैयार रहता है। बैंकों द्वारा उधार लेने के उद्देश्य से दी गई प्रतिभूतियों की RBI द्वारा कटौती की जाती है। सामान्य शब्दों में ये वो दर है जिस पर RBI द्वारा बैंकों को उधार दिया जाता है। BANK दर को केंद्रीय BANK की पुनर्बट्टा दर यानी रीडिस्काउंट रेट भी कहा जाता है। व्यापक अर्थों में RBI की BANK दर का उद्देश्य उधारों की लागत तथा उपलब्धता को प्रभावित करना है, क्योंकि BANK दर अन्य ब्याज दरों के लिए एक आधार निर्मित करती है। इसे पुनर्कटौती दर भी कहा जाता है। विभिन्न प्राथमिकताओं के आधार पर BANK दर में भी अलग-अलग प्रकार के परिवर्तन किए जा सकते हैं। ए, मुद्रास्फीति की स्थिति में BANK दर को ऊंचा कर दिया जाता है। बी, आर्थिक विकास के लिए दर घटा दी जाती है। सी, रोजगार सृजन तथा निर्यात वृद्धि के लिए BANK दर कम कर दी जाती है। रीडिस्काउंट या पुनर्बट्टा। जब किसी व्यापारी को धन की आवश्यकता होती है तो वो अपने बिल ऑफ एक्सचेंज अथवा प्रतिभूतियों को व्यापारिक BANK को बट्टे पर बेचता है, जैसे सौ रुपए की प्रतिभूति अस्सी रुपए पर बेचना। जिस टाइम पीरियड के लिए कोई व्यापारिक BANK इस प्रतिभूति को अपने पास रखेगा, ये उस समयावधि के लिए बीस रुपए बट्टा या ब्याज होगा। अब यदि BANK को धन की आवश्यकता हो तो BANK इस बट्टे पर प्राप्त बिल को Reserve Bank को बट्टे पर बेच सकता है। अतएव ये बिल की पुनर्कटौती या पुनर्बट्टा पर बेचना होगा। इस प्रकार एक प्रतिभूति का बट्टा व्यापारिक BANK ने किया तथा उसी प्रतिभूति का बट्टा Reserve Bank ने पुनः किया। BANK दर में परिवर्तन या उद्देश्य के कारण। नंबर वन, साख की मात्रा में परिवर्तन। नंबर टू, चलन की मुद्रा पर नियंत्रण। नंबर थ्री, सरकारी ऋण नीति के अनुसार परिवर्तन। नंबर फोर, मूल्य स्तर पर नियंत्रण। नंबर फाइव, सट्टेबाजी पर नियंत्रण। नंबर सिक्स, विदेशी पूंजी विनियोग। BANK दर में वृद्धि का प्रभाव। नंबर वन, साख की मात्रा में कमी। नंबर टू, चलन में मुद्रा की मात्रा में कमी। नंबर थ्री, ऋण में कमी। नंबर फोर, विनिमय दर में वृद्धि। BANK दर में कमी का प्रभाव। नंबर वन, साख की मात्रा में वृद्धि। नंबर टू, चलन में मुद्रा की मात्रा में वृद्धि। नंबर थ्री, ऋणों की मांग में वृद्धि। नंबर फोर, मूल्य स्तर में कमी। नंबर टू, खुले बाजार की क्रियाएं, ओपन मार्केट ऑपरेशंस। खुले बाजार की क्रिया से तात्पर्य देश के केंद्रीय BANK द्वारा मौद्रिक बाजार में ग्राह्य प्रतिभूतियों यानी एलिजिबल सिक्योरिटीज का क्रय विक्रय करना है। केंद्रीय BANK द्वारा खुले बाजार की क्रियाओं का प्रयोग वाणिज्यिक बैंकों के पास नकद आरक्षण यानी कैश रिजर्व को प्रभावित करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार साख नियंत्रण के इस उपाय का प्रयोग करके बैंकों द्वारा औद्योगिक तथा वाणिज्यिक क्षेत्रों को दिए जाने वाले ऋणों तथा अग्रिमों को प्रभावित किया जा सकता है। वर्ष उन्नीस में उदारीकरण के पश्चात भारत में भारी विदेशी निवेश के फलस्वरूप बैंकिंग क्षेत्र में तरलता की मात्रा अधिक हो गई। तब अर्थव्यवस्था के संतुलन तथा मुद्रास्फीति पर नियंत्रण हेतु खुले बाजार की क्रियाओं का उपयोग किया गया। भारतीय Reserve Bank वाणिज्यिक बैंकों को सरकारी प्रतिभूतियों का विक्रय करके नकद आरक्षण के बड़े भाग को खींच लेता है, जिसके कारण वाणिज्यिक बैंकों की ऋण देने की क्षमता में कमी आ जाती है तथा अर्थव्यवस्था के चलन में मुद्रा की मात्रा में कमी हो जाती है। इसके ठीक विपरीत जब अर्थव्यवस्था के चलन में मुद्रा की मात्रा में कमी हो जाती है तो Reserve Bank of India प्रतिभूतियों का क्रय करता है, जिससे अर्थव्यवस्था में तरलता की मात्रा में वृद्धि हो जाती है और वाणिज्यिक बैंकों की साख सृजन क्षमता में वृद्धि हो जाती है। चलन में मुद्रा की मात्रा। चलन में मुद्रा की मात्रा से तात्पर्य अर्थव्यवस्था में गतिमान समग्र मुद्रा की उस मात्रा से है जो विनिमय के माध्यम के रूप में प्रयोग में लाई जाती है। इस प्रकार स्फीति की स्थिति में RBI प्रतिभूतियों का विक्रय करता है, जबकि मंदीकाल में प्रतिभूतियों का क्रय करता है। Switch operation in open market operation. खुले बाजार की क्रिया का प्रयोग केंद्रीय BANK द्वारा साख नियंत्रण या केंद्रीय BANK के अस्त्र के रूप में ही नहीं किया जाता, बल्कि इसे सरकारी प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय के माध्यम अथवा राजकोषीय यंत्र के रूप में भी प्रयुक्त किया जाता है। Reserve Bank द्वारा अल्प अवधि की प्रतिभूतियों का क्रय करना तथा दीर्घ अवधि की प्रतिभूतियों के विक्रय करने की क्रिया, जिससे प्रतिभूतियों की परिपक्वता अवधि यानी मैच्योरिटी पीरियड लंबी हो सके, स्विच ऑपरेशन कहलाती है। Number three, statutory cash reserve ratio. इसका हिंदी अर्थ वैधानिक नकद कोषानुपात होता है, जिसके अंतर्गत RBI द्वारा साख नियंत्रण की दो विधियों या उपायों का प्रयोग किया जाता है। नंबर वन, नकद कोष अनुपात यानी कैश रिजर्व रेशो सीआरआर तथा बी, सांविधिक या वैधानिक तरलता अनुपात यानी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो एसएलआर। ए, नकद आरक्षण अनुपात कैश रिजर्व रेशो। RBI संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के अनुसार नकद आरक्षण अनुपात भारत में कार्यरत अनुसूचित बैंकों की समग्र जमाओं का वो अनुपात है जो उन्हें RBI के पास नकद रूप में रखना अनिवार्य है। सीआरआर को RBI द्वारा तय किया जाता है। सीआरआर का उद्देश्य बैंकों की सुरक्षा सुनिश्चित करना है तथा साथ ही मौद्रिक प्रणाली में तरलता का वांछित स्तर बनाए रखना है। वर्ष 2007 के पूर्व सीआरआर की दर 3 से 15 प्रतिशत के बीच हुआ करती थी। वर्ष 2007 में सरकार ने संशोधन करके इसके निचले स्तर की सीमा को समाप्त कर दिया है। अब ये शून्य से 15 प्रतिशत के बीच हो सकती है। सीआरआर अधिक होने से तरलता कम होगी। बी, सांविधिक तरलता अनुपात एसएलआर।
स्टेचुटरी लिक्विडिटी रेशो जिस RBI संशोधन अधिनियम के तहत नकद आरक्षण अनुपात कैश रिजर्व रेशो की दर सुनिश्चित की जाती है, उसी RBI संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के अनुसार सांविधिक तरलता अनुपात भारत में कार्य करने वाले सभी अनुसूचित बैंकों की सकल जमाओं का वो अनुपात है जिसे उन्हें अपने पास ही रखना पड़ता है। एसएलआर का निर्धारण RBI द्वारा किया जाता है। एसएलआर का स्तर 25 से 40 प्रतिशत के बीच हो सकता है, किंतु वर्ष 2007 में RBI ने एक संशोधन द्वारा इसकी न्यूनतम सीमा को समाप्त कर दिया। अतः अब सांविधिक तरलता अनुपात का अधिकतम मान 40 तक हो सकता है। एसएलआर में वृद्धि करने पर तरलता कम होगी। नंबर फोर, रेपो दर यानी रेपो रेट एवं रिवर्स रेपो रेट। रेपो दर वो ब्याज दर है जिस पर RBI अपने ग्राहकों को, जैसे सरकार, सरकारी कंपनियों, बैंकों तथा वित्तीय संस्थानों आदि को लघु अवधि यानी शॉर्ट टर्म का ऋण उपलब्ध कराता है। ये पुनर्खरीद दर यानी रेट ऑफ रीपर्चेस का लघु रूप है, जिसे पश्चिम की विकसित अर्थव्यवस्थाओं में पुनर्कटौती दर यानी रेट ऑफ रीडिस्काउंट के नाम से जाना जाता है। अवधि के ऋणों का निर्धारण एक से चौदह दिनों की अवधि के लिए किया जाता है। रिवर्स रेपो रेट यानी प्रतिवर्ती रेपो दर। प्रतिवर्ती रेपो दर वो ब्याज दर है जो RBI द्वारा अपने ग्राहकों से लिए गए ऋणों के लिए दी जाती है। RBI द्वारा इसकी शुरुआत तरलता समायोजन सुविधा लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी एलएएफ के नाम से की गई थी। सदैव रेपो रेट तथा रिवर्स रेपो रेट में एक प्रतिशत का अंतर पाया जाता है। यहाँ पर इस बात का स्पष्टीकरण आवश्यक है कि रेपो तथा रिवर्स रेपो की दरों में वृद्धि या कमी से मुद्रा की तरलता में क्या प्रभाव पड़ेगा। रेपो दर की वृद्धि के कारण व्यापारिक बैंकों द्वारा RBI से उधार पर ब्याज की दर बढ़ जाएगी, इसलिए BANK कम उधार ले पाएँगे। फलस्वरूप लोगों को कम उधार दे पाएँगे, परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में तरलता में कमी आ जाएगी। यही प्रभाव रिवर्स रेपो दर के बढ़ने से भी होगा, क्योंकि यदि RBI बैंकों से लिए गए ऋण पर ज्यादा ब्याज देगा तो BANK RBI के पास धन जमा करके लाभ कमाएँगे। फलस्वरूप मार्केट में तरलता कम हो जाएगी। नोट नंबर वन, प्रधान ब्याज दर, प्राइम लेंडिंग रेट पीएलआर। ब्याज की वो दर जिसके नीचे बैंकों द्वारा किसी भी क्षेत्र को ऋण आवंटित नहीं किया जाता, उसे प्रधान ब्याज दर कहते हैं।
अमेरिकन अर्थव्यवस्था में इसे बेंचमार्क रेट के नाम से जाना जाता है। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे तक सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों के पीएलआर की घोषणा RBI करता था, जो सभी के लिए एक समान होती थी। किंतु वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे के पश्चात RBI ने सभी बैंकों को अपने अपने पीएलआर निर्धारित करने का अधिकार प्रदान कर दिया। RBI ने बैंकों द्वारा प्रदत्त ऋण की दो लाख रुपए से अधिक की धनराशि पर पीएलआर से नीचे की ब्याज दरों पर भी ऋण आवंटन की सुविधा प्रदान कर दी है। Number two, marginal standing facility MSF. इसका हिंदी अर्थ सीमांत गतिरोध सुविधा होता है, जिसके अंतर्गत सभी वाणिज्यिक BANK अपनी तरलता आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु सीधे RBI से कर्ज ले सकते हैं। कर्ज की उच्चतम राशि बैंकों की शुद्ध जमाओं का एक प्रतिशत हो सकती है। एमएसएफ के लिए ब्याज दर का निर्धारण RBI द्वारा किया जाता है, जिसकी दर रेपो दर से एक प्रतिशत अधिक होती है।